नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम वो जर्नी देखने जा रहे हैं जो 17 दिन की थी, उस सत्तावन मीटर के अंदर जहां 41 जिंदगियां फंसी हुई थी और एक ऐसा इनक्रेडिबल rescue चला उत्तरकाशी सिलक्यारा tunnel जो थी उत्तराखंड की, उसके अंदर। दोस्तों ये मैं जर्नी आपको जो दिखाने जा रहा हूँ ये 17 दिनों की है, जिसमें उस tunnel में फंसे हुए वो मजदूर जो उस tunnel का काम करने के लिए गए थे और वो वहां फंस गए थे। आपको याद होगा 12 तारीख थी, 12 नवंबर, जब ये लोग अंदर फंस गए थे और tunnel कोलैप्स हुआ था। और वहां से लेकर के 28 नवंबर तक क्या-क्या हुआ, हर दिन क्या गतिविधि चलती थी, कैसे कैसे धीरे-धीरे करके हम उन लोगों तक पहुंचे और आज जब 28 नवंबर है तब हमने उनको बचा भी लिया है। दोस्तों आप सभी लोगों को हार्दिक दिल से धन्यवाद जिन्होंने उनके लिए सकुशल निकलने के लिए भगवान से अरदास की, हाथ जोड़े और विनती की कि भगवान उन 41 जानों को जरूर बचा लेना। उन सभी भारतीयों को मेरा नमन है। तो चलिए देखते हैं कि हर दिन क्या-क्या हुआ और कैसे-कैसे हम धीरे-धीरे करके वहां तक पहुंचे जब हमने उनको बचा लिया। तो दोस्तों हम आपके सामने लेकर के आए हैं वो timeline of accident and rescue जो कि नवंबर 2023 का है और ये 12 नवंबर से लेकर के 28 नवंबर तक कैसे कैसे ये आगे बढ़ा वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आती है 12 तारीख, जिस दिन ये tunnel कोलैप्स हुआ और 41 वर्कर जो थे वो उसके अंदर में फंस गए। वहां पर शॉर्ट क्रीटिंग करके उन लोगों को निकालने का जो जद्दोजहद था, जो काम था वो चालू हो गया और 12 तारीख से ये काम चल रहा था, जो कि हम 12 तारीख को जब देखते हैं तो ये लोग अंदर फंस चुके हैं। दिवाली आने वाली थी, ये सब लोग अपना काम खत्म करके अपने घर जाना चाहते थे, बट समहाउ जब tunnel कोलैप्स हुआ तो 41 लोग अंदर 12 तारीख को फंस गए। अब आता है 13 तारीख। 12 तारीख से लेकर के 13 तारीख तक शॉर्ट क्रीटिंग करके उन लोगों के पास तक 4 इंच का राशन लाइन और ऑक्सीजन लाइन लगाने की जद्दोजहद शुरू हो गई थी। और 4 इंच का राशन लाइन और ऑक्सीजन लाइन जब लग गई तब 13 तारीख को सब लोगों ने थोड़ी राहत की सांस ली कि चलिए अभी हम उनके साथ में कनेक्शन बिठा पा रहे हैं और उनके साथ में कम से कम राशन और ऑक्सीजन उनको पहुंचा पा रहे हैं। तो ये हुआ 13 तारीख को। फिर आती है 14 तारीख, जब शॉर्ट क्रीटिंग स्टॉप हो गई और ड्रिलिंग स्टार्ट की गई ऑगर मशीन से। जी हाँ दोस्तों, आप सभी लोगों ने ऑगर मशीन को इस वाली जो एक्सीडेंट है उसके बाद में जान लिया है। ये हमारी जो नेशनल ऑगर मशीन थी, यानी जो लोकल ऑगर मशीन थी, इसके द्वारा तुरंत काम चालू किया 14 तारीख को और इसके द्वारा ही हमने ड्रिलिंग स्टार्ट किया था। उसके बाद आती है 15 तारीख। 14 तारीख को जब हमने अपनी ऑगर मशीन लगाई तब हमको ये पता चल गया था कि इस ऑगर मशीन से काम कर पाना थोड़ा मुश्किल रहेगा, इसलिए तुरंत हम लोगों ने ऑगर मशीन जो अमेरिका की थी, अमेरिकन ऑगर मशीन, उसको 15 तारीख को डिप्लॉय किया वहां से और एयरलिफ्ट करके वहां साइट तक लेकर के आए और वहां पर हमने ड्रिलिंग मशीन को चेंज करने का काम चालू किया और उसके बाद में ये जो अमेरिकन ऑगर मशीन है ये काम पर लग गई।
फिर आती है 16 तारीख, जब अमेरिकन मशीन ने ड्रिलिंग स्टार्ट की और इसका काम था 900 mm का जो पाइप है वो डेब्रिस के थ्रू होता हुआ 16 तारीख से स्टार्ट किया था इसने। ये 900 mm के पाइप को अपने द्वारा ड्रिल करते हुए अंदर तक लेकर के जा रही है। आपने बहुत सारी जगहों पर ड्रिलिंग देखी होगी, बट ये थोड़ी डिफरेंट टाइप की होती है। इसमें ड्रिलिंग करते समय पीछे पीछे एक 900 mm का पाइप भी वो डालती जा रही थी। दोस्तों उसके बाद आई 17 तारीख, जब ये जो क्रैकिंग का साउंड था ये पहली बार सुनाई पड़ा और जो पैनिक था वो वहां क्रिएट हो गया। सभी लोग वहां एकदम डर गए थे क्योंकि अगर हम लोगों ने और ड्रिलिंग की तो कहीं वो कोलैप्स ना हो जाए, जो लोग बचे हुए हैं उनके ऊपर कोई और आपदा ना आ जाए, इसलिए तुरंत उस सत्रह तारीख को ड्रिलिंग मशीन को स्टॉप कर दिया गया। इसके बाद आती है अट्ठारह तारीख, जब इतना बड़ा हादसा होने वाला है उस समय पर पीएमओ टीम जो होती है कंटिन्यूस कॉन्टैक्ट में रहती है। जैसे ही उनको ये पता चला कि ये ड्रिलिंग स्टॉप हुई है तो वो लोग तुरंत साइट पर पहुंचे और उन्होंने वर्टिकल ड्रिलिंग, जी हाँ दोस्तों वर्टिकल ड्रिलिंग आपने 18 तारीख को जब सुना था तो ये हमारी टीम जो थी पीएमओ की, जो इंडिया की टीम है, वो वहां पर पहुंची और उन्होंने जाकर के इस काम के बारे में जायजा लिया। फिर आती है 19 तारीख, जब नितिन गडकरी जी ने विजिट किया और उन्होंने सारी फैमिलीज के साथ में कांटेक्ट किया, उनको संतावना दिया, उनको ये बताया कि हम लोग आपके साथ हैं और कुछ भी होने नहीं देंगे। जी हाँ दोस्तों, ये होना बहुत ज़रूरी होता है। जो फैमिलीज इस तरह की घटनाओं में फंसी होती हैं या उनके फैमिली मेम्बर्स फंसे होते हैं, उनके साथ बात करना, उन, उनको कंसोल करना, ये बहुत ज़रूरी होता है। तो ये काम नितिन गडकरी जी ने वहाँ जाकर के किया और उसके पीछे पीछे पूरा ग्राउंड वर्क चालू ही था और सब चीज़ें जो थी वो इनलाइन की जा रही थी, क्योंकि इस समय कोई भी गलत डिसीजन उन इकतालीस लाइफ्स के ऊपर में खतरा बन सकता था। इसलिए हर डिसीजन को लेने से पहले पांच बार चेक करना, दस बार चेक करना और उसके बाद ही लेना, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसके बाद आती है 20 तारीख, जब मेजर ब्रेक थ्रू मिलता है और 6 इंच का एयर पाइपलाइन, जी हाँ दोस्तों 6 इंच का जो एयर पाइपलाइन है ये वहां तक पहुंच जाता है। और इसी समय पर जो इंटरनेशनल tunnel के एक्सपर्ट हैं एर्नोल्ड ड्रिक्स, ये अराइव करते हैं साइट पर और इन्होंने पूरा जो काम चल रहा था उसका जायजा लिया, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं, पीएमओ टीम के साथ डिस्कशन, सभी बड़े-बड़े अधिकारियों के साथ डिस्कशन, जो WORKERS हैं उनके साथ डिस्कशन, मशीन चलाने वालों के साथ, सबके साथ करने में थोड़ा समय लगता है, लेकिन उन्होंने वहां पर पहुंच करके पूरी तरह से पूरी टीम के साथ में डिस्कशन शुरू किया। दोस्तों इसके बाद आती है 21 तारीख, जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट दिन था, क्योंकि पहली बार एंडोस्कोपिक जो कैमरा था वो अंदर तक गया और उसने जाकर के पहला व्यू दिया उन WORKERS का कि वो लोग एकदम सुरक्षित हैं, उनको किसी भी तरह की कोई चोट वगैरह नहीं है। जी हाँ दोस्तों, वो लोग जो अंदर थे उनके साथ में बहुत कुछ बीत रहा होगा। आप और मैं जब हम बाहर बैठे हुए थे इन दिनों में, तब हमको शायद उस चीज़ का आभास नहीं होगा। हमने दिवाली मनाई, हमने क्रिकेट देखा, हमने ये किया, हमने वो किया, लेकिन वो लोग अंदर फंसे हुए थे, उन तक खाना पहुंचाना, ऑक्सीजन पहुंचाना, और जब आप पहला दृश्य देखते हैं तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि वो जो 41 लोग हैं वो अंदर किस तरह से सर्वाइव कर रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, ये हुआ 21 तारीख को और ये बहुत बड़ा मेजर ब्रेक थ्रू था। जब आपका परिवार आपको पहली बार देख लेता है तो ही मानता है। हम सब जानते हैं जब अपना परिवार कहीं फंसा होता है तो अब एक बार उसकी नजर मिल जाए वो बहुत जरूरी होता है।
दोस्तों, इसके बाद आता है 22 तारीख, जब फर्स्ट हॉट मील उन तक पहुंचाया गया। हम हिंदुस्तानी हैं, हमें ये ठंडा खाना बिल्कुल पसंद नहीं होता और जब हम कहीं फंसे होते हैं तब हम चाहते हैं कि कोई हमारे लिए गरम-गरम खाना भेजे। लेकिन उसके साथ ही एक बैड न्यूज़ भी आई कि ऑगर मशीन जो थी उसने एक हॉट जो अपना आयरन गर्डर होता है उसको हिट किया था। तो दोस्तों, जब इसके साथ टकराई मशीन तब एक डर लगा था कि शायद अब करवाना थोड़ा और मुश्किल हो जाएगा, लेकिन कभी भी हिम्मत नहीं हारी और 23 तारीख को वो जो मेटल था उसको क्लियर किया, फिर थोड़ा सा आगे बढ़े, फिर 1.8 मीटर के बाद फिर से सेकंड ऑब्जेक्ट फिर हिट किया। यहाँ दोस्तों 23 तारीख को फिर वो सेकंड ऑब्जेक्ट हिट किया, बट भारतीय कभी हिम्मत नहीं हारते हैं और आप सभी लोगों ने जो भगवान से प्रार्थना करी, हाथ जोड़े, नमाजें पढ़ी, उसकी बदौलत आज फिर 23 तारीख के बाद फिर 24 तारीख को फिर से WORKERS जो थे वो अंदर घुस गए। उन्होंने मैनुअली डेब्रिस निकालना शुरू किया ताकि वह मशीन का रास्ता क्लियर कर सकें। तो 24 तारीख को पूरा दिन यही काम चला। फिर 25 तारीख को ऑगर मशीन ने फिर से एक मेटल हिट किया। एक के बाद एक, एक के बाद एक वो जो मेटल आ रहे थे ये वही थे जो एक्चुअली उस tunnel को संभाल के रखना चाहिए था, लेकिन किसी हिसाब से वो गिर पड़े और जब वो गिरते हैं तो वो इधर उधर गिरते हैं, जिसकी वजह से जब मशीन आगे घूम रही थी तो वो इंटेंगल हो गई उस रबल के साथ। दोस्तों, ये 25 तारीख को वो पूरा मटेरियल क्लियर किया गया और उसके बाद आई 26 की तारीख, जब मद्रास सेपर्स रेजिमेंट, जी हाँ दोस्तों, भारतीय आर्मी, ये वहां पर आ गई और उन्होंने पूरा ब्लेड क्लियर किया और वो जो मशीन थी उसको भी क्लियर किया और वो मशीन को फिर उन्होंने खींच करके क्लियर करके सब चीज़ें निकाल करके दिया। और हमारा जब मद्रास रेजिमेंट आगे आ जाता है, आप जानते हैं भारतीय सेना ये हर समय मुस्तैद रहती है, हर तरह के चैलेंज को लेने के लिए तैयार रहती है। इन्होंने 26 तारीख को वो चैलेंज भी एक्सेप्ट किया और उसको कंप्लीट भी किया। और इसके बाद आई वो सुबह 27 तारीख, जब हमारे अपने रैट होल माइनर्स, इन लोगों को आप जानते हैं कि ये लोग छोटे-छोटे जो बिल जैसा होता है उसको बना करके अंदर जा करके डिगिंग करते हैं, इन लोगों को काम पे लगाया गया। और मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि जो उदयपुर के माइनिंग इंजीनियर हैं सनत कुमार जैन, इनका वो आइडिया काम में आया और इन्होंने रैट होल माइनर्स को, इन्होंने बोला कि मुझे 10 से 15 ऐसे मजबूत दिल वाले लोग दे दो जो 800 एमएम की पाइप में अंदर घुस करके जा करके वहां से सारा माल निकाल करके ले आए। दोस्तों, सनत कुमार जैन साहब को हम सैल्यूट करना चाहते हैं क्योंकि जब आखिरी क्षण होते हैं तब उस समय डिसीजन लेने उतने ही मुश्किल हो जाते हैं। और आज 27 तारीख का दिन था जब वो रैट होल माइनर्स अंदर घुसे और जा करके उन्होंने वो डिगिंग शुरू की। और डिगिंग करने के बाद आपको पता है कि 28 तारीख की सुबह सक्सेसफुल एग्जिट ऑफ WORKERS हुआ। सभी लोगों ने वहां तालियां बजाई और भगवान का शुक्रिया अदा किया कि हमारे जो 41 के 41 लोग हैं वो बाहर आए। 17 दिन 57 मीटर, ये एक एक मीटर हम पर कितना भारी पड़ा है यह हम भी जानते हैं और वो परिवार भी जानते हैं। और हम सब लोगों ने जो हिम्मत और जो मेहनत की है उसकी बदौलत आज हमारे लोग बाहर आए हैं। दोस्तों, इसके बाद मैं आगे कुछ भी कहना नहीं चाहता। आप सभी लोग जो हमारे चैनल के साथ जुड़े हुए हैं, मैं उन सभी लोगों की तरफ से भारतीय सेना का, सनत कुमार जैन साहब का, नितिन गडकरी साहब का, narendra modi साहब का, हर एक का वो शुक्रिया अदा करना चाहता हूं जिन्होंने BHARAT के इन 41 सपूतों को बचाने का निर्णय लिया और सकुशल उनको बाहर लेकर के आए। जय BHARAT, जय हिंद। अगर आप हमारे चैनल के साथ नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी दोस्तों के साथ भेजिए ताकि ये वो उस कथा को सुन सकें, उस गाथा को सुन सकें जो 17 दिनों तक चली और हर एक क्षण पर भारतीयों ने किस तरह से बिना हिम्मत हारे हर चीज़ को कंप्लीट किया। जय BHARAT, जय हिंद।